नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की हम बात करेंगे आपके एचएसटी 2023 का एग्जाम होना है। आज हम पहला चैप्टर जैव विविधता biodiversity का चैप्टर लेंगे, biology जीव विज्ञान का, और यह पहली क्लास रहेगी। जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जैव विविधता के, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन टॉपिक्स की बात करेंगे। तो चलिए सभी लोग तैयार हो जाइए। बाकी सभी क्लासेस चल रही हैं, जिसका आई बटन पे ऑलरेडी लिंक दे दिया गया है। इसके पहले कल हमने एक मॉडल पेपर भी अपलोड किया था, तो ज़रूर वो मॉडल पेपर भी देखिएगा जो 120 क्वेश्चंस का था पूरे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो सभी लोग तैयार हो जाइए। यहाँ पे पार्ट वाइज अब जो आपके सिलेबस पर है क्लासेज होंगी और जल्द से जल्द एग्जाम के पहले कंप्लीट करने की कोशिश है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन्हीं का यहाँ पे रिवीजन करने वाले हैं। तो सभी लोग तैयार हो जाइए। आज हम जैव विविधता का चैप्टर ले रहे हैं। जैव विविधता चैप्टर से जो, जो संबंधित क्वेश्चंस है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं पूरी चर्चा करेंगे। देखिए दोस्तों, जैव विविधता की बात करें, जैव विविधता का तात्पर्य क्या होता है? भिन्न भिन्न जीवों की बहुलता से होता है जो किसी भौगोलिक क्षेत्र में एक साथ पाए जाते हैं, और इसमें वनस्पतियों एवं जंतुओं की समस्त प्रजातियों इसमें क्या है, समाहित किया जाता है। आपके जैव विविधता में वनस्पति जंतु की समस्त जो प्रजातियां होती हैं सारा इनके समाइन, अ, समाहित किया जाता है, कंबाइन किया जाता है biodiversity में। चाहे हम बात करेंगे जैव विविधता की। देखिए आपका जो पहला प्रश्न यहाँ पे बनता है कि जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग का या सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? जी हाँ, देखिए जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले 1968 में वन्य जीव वैज्ञानिक रेमंड दासमैन ने अपनी पुस्तक ए डिफरेंट काइंड कंपनी में प्रयोग किया था। तो जैव विविधता का चैप्टर है तो थोड़ी चीज़ें बेसिक चीज़ें जानना जरूरी है। तो जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो है 1968 में वन्य जीव वैज्ञानिक रेमंड दासमैन ने अपनी पुस्तक ए डिफरेंट काइंड कंपनी में प्रयोग किया था। दूसरा प्रश्न अक्सर पूछा जाता है कि जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम, सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? जी हाँ, सर्वप्रथम प्रयोग अगर पूछा जाता है जी, जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग वर्ष 1950 में वाल्टर जी रोजेन द्वारा किया गया था। देखिए जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग सर्व, सर्वप्रथम किसने किया था और जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, दोनों चीजें आपको समझ लेना है। इसके बाद आपका अगला प्रश्न, भारत में जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो भारत में जैव विविधता दिवस आपका 22 मई को मनाया जाता है। अगला है कि टूमा रोज biodiversity पुस्तक के लेखक कौन है? तो टुमारोज biodiversity के जो पुस्तक के जो लेखक है, बुक के जो लेखक है, वंदना शिवा है। इसके बाद है सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो सर्वाधिक जैव विविधता आपके उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में पाई जाती है। एक चीज़ और है, इलेवेंथ की biology की जो आपकी बुक है उसमें ये आपका चैप्टर है जैव विविधता biodiversity का, तो उससे अगर अगर थोड़ा टाइम मिले तो उस बुक से अवश्य पढ़ लीजिए, क्योंकि जो बुक से पढ़ेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे केवल हम इंपॉर्टेंट बात करेंगे, लेकिन बुक से आपको सारी कुछ, सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाती हैं। तो बुक अवश्य पढ़िए, इसलिए कहता हूँ N C E R T के बुक से बेटर कोई प्रिपरेशन नहीं होता है, ये जान लीजिएगा। जैव विविधता का अर्थ क्या होता है? एक निर्धारित क्षेत्र के विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु होते हैं। जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू क्या होता है? जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन होता है। कौन सा कारक है जैव विविधता के ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? यानी ऐसा कारक बताइए जो जैव विविधता के कमी के लिए, ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण हो, और वह है प्राकृतिक आवास का विनाश। इसके बाद अगला आपका है कि biodiversity शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? वाल्टर जी रोजेन ने किया था, हमने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अगला प्रश्न आता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2011-20 को कौन सा दशक घोषित किया है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2011 से 2020 तक को जैव विविधता दशक घोषित किया है। किसने घोषित किया है? संयुक्त राष्ट्र संघ ने किया है। किसी भी प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है। जीन पूल किसे कहते हैं? एक जाति या समष्टि के कुल आनुवंशिक विविधता को जीन पूल कहते हैं। लिविंग प्लेनेट सूचकांक क्या होता है? जैव विविधता की स्थिति का सूचक को ही हम लिविंग प्लेनेट सूचकांक कहते हैं। जैव विविधता कितने प्रकार की होती है? तो जैव विविधता अनुवांशिक विविधता, प्रजाति विविधता, सामुदायिक अथवा परितंत्र जैव विविधता होती है। तो जैव विविधता कितने प्रकार की होती है? अनुवांशिक विविधता, प्रजाति विविधता, सामुदायिक अथवा या परितंत्र जैव विविधता की बात करेंगे। नो डाउट, आई होप सभी लोग समझ रहे हैं। अल्फा विविधता किसे कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, अल्फा विविधता की बात करेंगे। किसी क्षेत्र विशेष में पाई जाने वाले प्रजातियों की कुल संख्या उस क्षेत्र की अल्फा विविधता कहलाती है। किसी क्षेत्र विशेष में पाई जाने वाली जो प्रजातियों की कुल संख्या होती है वह उस क्षेत्र की अल्फा विविधता कहलाती है।
अगला प्रश्न है कि जैव विविधता को मापने के लिए किन सूचकांक का प्रयोग किया जाता है? तो जैव विविधता मापने के लिए दो सूचकांक, सिम्पसन सूचकांक, सेनन वीनर सूचकांक का प्रयोग किया जाता है। जी हाँ, जैव विविधता मापने के लिए दो सूचकांक है, एक है आपका सिम्पसन सूचकांक और दूसरा है आपका सेनन वीनर सूचकांक। इन दो सूचकांक का प्रयोग किया जाता है जैव विविधता को मापने के लिए। अगला प्रश्न है, पार्थेनियम हिस्टेरोफोरम क्या होता है? तो फार, पार्थेनियम हिस्टेरोफोरम जो होता है ये भारत में अमेरिका से आयात किए हुए गेहूं के साथ एक घास आ गई थी, जिसे पार्थेनियम हिस्टेरोफोरम कहते हैं। और अगला प्रश्न है कि जैव विविधता किन बातों पर निर्भर करती है? biodiversity जो है किन बातों पर निर्भर करती है? तो जलवायु, तापमान और आर्द्रता पर निर्भर करती है। आप सभी लोग शिक्षक भर्ती के नंबर वन टीटी फैमिली से जुड़े हुए हैं। अगला जो, अगला प्रश्न आपका जो रहने वाला है कि जैव विविधता को विकसित होने में कितना समय लगता है? तो जैव विविधता को विकसित होने में आपके लाखों वर्ष लग जाते हैं। जैव विविधता का अध्ययन के अंतर्गत समूह बनाने के क्रम में क्या सुनिश्चित किया जाता है? तो वह विशिष्ट लक्षण जो जीवधारियों में मौलिक अंतर उत्पन्न करते हैं। तो जैव विविधता का अध्ययन के अंतर्गत समूह बनाने के क्रम को सुनिश्चित किया जाता है, वह विशिष्ट लक्षण जो जीवधारियों में मौलिक अंतर उत्पन्न करते हैं। समुद्र में रहने वाले पांच जीवों के नाम बताइए। तो समुद्र में रहने वाले पांच जीव प्रवाल, व्हेल, ऑक्टोपस, स्टारफिश और शार्क। किसी जीव के लक्षण से क्या तात्पर्य होता है? तो उस जीव का कोई विशिष्ट रूप या विशिष्ट कार्य ही उस जीव के लक्षण से तात्पर्य क्या होता है, उसका कोई विशिष्ट रूप या उसका विशिष्ट कार्य। किसी पेड़ का प्रमुख लक्षण क्या होता है? किसी पेड़ का जो प्रमुख लक्षण है वह दौड़ पाने की क्षमता ना होना, क्योंकि पेड़ का स्थान चेंज नहीं हो सकता है। जहाँ पे पेड़ एक बार उगाता है, पेड़ वहीं पे जीवन पर्यंत रहता है जब तक उसकी क्षति नहीं हो जाती है। तो किसी पेड़ का जो प्रमुख लक्षण है दौड़ पाने की क्षमता ना होना कहलाता है। आजकल जीवों का वर्गीकरण किस आधार से आरंभ करते हैं? तो आजकल जीवों का वर्गीकरण जो है कोशिका की प्रकृति से जो है आरंभ करते हैं। अगला है, एक यूकैरियोटिक अपनी सभी प्रक्रियाएं किससे करता है? तो जो एक आपका यूकैरियोटिक होता है अपनी सभी प्रतिक्रियाएं झिल्ली से घिरी कोशिका से करता है। एक यूकैरियोटिक अपनी सभी प्रक्रियाएं किससे करता है? झिल्ली से घिरी कोशिका से करता है।
वर्गीकरण का आधारभूत लक्षण क्या होता है? तो वर्गीकरण का जो आधारभूत लक्षण होता है वह कोशिकीय संरचना और कार्य होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, पौधे का शरीर किस आधार पर विकसित होता है? भोजन बनाने की क्षमता के आधार पर विकसित होता है। जंतुओं का शरीर किस आधार पर विकसित होता है? जो जंतु होते हैं उनका शरीर किस आधार पर विकसित होता है? तो भोजन ग्रहण करने के आधार पर विकसित होता है। जी हाँ दोस्तों, जंतुओं का शरीर जो होता है, बॉडी जो है, किस आधार पर विकसित होता है? भोजन ग्रहण करने के आधार पर विकसित होता है। कहते हैं ना कि पूरा हमें भोजन लेना चाहिए हर प्रकार के, बिल्कुल, तभी आपकी बॉडी फिट रहेगी, आप लोग निरोगी होंगे। तो किस आधार पर पौधे और जंतुओं को भिन्न आधारों पर रखा जाता है? तो जिस आधार पर पौधे और जंतुओं को भिन्न आधारों पर रखा जाता है वह भोजन बनाने और भोजन ग्रहण करने के आधार पर रखा जाता है। किस किस रूप में पौधे और जंतुओं को भिन्न आधारों में रखा जाता है वह है आपका भोजन बनाना और भोजन ग्रहण करने के रूप के या ग्रहण करने के आधार पर रखा जाता है। दोस्तों, शरीर में होने वाले परिवर्तन किस पर निर्भर करते हैं? जो शरीर में हमारे परिवर्तन होते हैं वह किस पर निर्भर करते हैं? तो शरीर की बनावट पर निर्भर करते हैं। जी हाँ, शरीर में होने वाले जो हमारे परिवर्तन होते हैं वह किस पर निर्भर करते हैं? वह शरीर की बनावट पर निर्भर करते हैं। अगला, जीवों का वर्गीकरण किस वाद से संबंधित हो जाता है? तो जीवों का वर्गीकरण जो है आपके जैव विकासवाद से संबंधित हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, जीवों का वर्गीकरण किस वाद से संबंधित हो जाता है? जैव विकासवाद से आपका संबंधित हो जाता है। नो डाउट, आई होप आप सभी लोग समझ रहे हैं। ये बेसिक चीजें हैं, आज पहली क्लास से ध्यान दीजिएगा। जैव विकासवाद की अवधारणा किसने दी थी? तो जैव विकासवाद की अवधारणा जो है आपके चार्ल्स डार्विन ने दी थी। नोट कर लीजिएगा, जैव विकासवाद की अवधारणा किसने दी? चार्ल्स डार्विन ने दी। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है कि डार्विन की जैव विकास की अवधारणा कब प्रकाशित हुई थी? जी हाँ दोस्तों, जो डार्विन की जैव विकास की अवधारणा है वह आपकी कब प्रकाशित हुई थी? तो डार्विन की जैव विकास की अवधारणा सन अठारह सौ उनसठ में डार्विन की पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज नामक पुस्तक से हुई थी।
पहले प्रकार के जीवों को क्या कहा जाता है या क्या कहते हैं? तो जो पहले प्रकार के जीव होते हैं उनको आदिम अथवा निम्न जीव कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पहले प्रकार के जीव जो होते हैं उनको क्या कहा जाता है? आदिम अथवा निम्न जीव कहा जाता है। तो यहाँ पे हमारा आदिम और निम्न जीव की बात करेंगे। दूसरे प्रकार के जीवों को क्या कहते हैं? जो दूसरे प्रकार के जीव होते हैं उनको उन्नत अथवा उच्च जीव कहा जाता है। दूसरे प्रकार के जीवों को क्या कहते हैं? उन्नत अथवा उच्च जीव कहा जाता है। और अगला कि विकास के दौरान जीवों में किसकी संभावना बनी रहती है? जब विकास होता है उसके दौरान जीवों में किसकी संभावना बनी रहती है? तो विकास के दौरान जीवों में जो है आपके जटिलता की संभावना बनी रहती है। विकास के दौरान जीवों में किसकी संभावना बनी रहती है? तो जटिलता की संभावना जो है आपकी बनी रहती है। दोस्तों आप सभी लोगों ने बहुत अच्छी क्लास को अटेंड किया, पहली क्लास थी इसलिए हमने बेसिक से चीज़ें थोड़ा शुरुआत की है और जैव विविधता biodiversity का जो चैप्टर है जल्दी कंप्लीट करेंगे। और आपको अगर एमसीक्यूज वाला चाहिए तो एमसीक्यूज वाला ब-, बताइए और बेसिक चीज़ें वाला चाहिए तो बेसिक चीज़ें वाली क्लास कीजिए। आपको कमेंट करके बताना है कि टोटल हम क्वेश्चन आंसर करें, एमसीक्यूज करें या बेसिक चीज़ें भी थोड़ा-थोड़ा जानने चलें, या आपको कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए। बाकी सभी क्लासेस चल रही हैं। बाकी सेवन पी एम पे हम पेडागॉजी की लाइव क्लास करेंगे तो सेवन पी एम की लाइव क्लास मत चूकेगा। मैं आपके साथ मिलता हूँ अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।